जैन की निकास, सोराहाथ, चरीटेबल, हॉस्पिटल और अंकपात मार्क पर सेगडों की संख्या में निराश्टित और गरीब परिवार के लोग भूके न रहे और उन्हें समय पर भोजन मिल सके, उसी को लेकर पिछले 40 दिनों से लोग डाउन के दौरान जरुरतमंद और निराश्टित गरीब परिवार चनों के लिए प्रति दिन भोजन का वितरन किया चारा है और आसपास के सभी रहवासियों का सही योग इसमें मिल रहा है भोजन वितरन विवस्ता में भोजन बनाते हैं और भोजन के पैकेट कमप्लीट करते हैं और फिर यह भोजन के पैकेट जरुरतमंदों को वितरित किये जाते हैं पिछले 40 दिन से निरंतर भोजन वित्रन विवस्ता चलाई जा रही है यहाँ पर देखा जा सकता है कि शहर के युवा इस दुख की घड़ी में जीजान लगा कर जरुरत मंदों की परेशानी को ध्यान में रख कर एक बहतर आम नागरी खोने का जिम्मधारी का निर्वाहन भ बनाने से लेकर भोजन वित्रन तक समय देते हैं और भोजन विवस्ता को संचालित कर रहे हैं बहारी किस प्रकार से जरुत मंदों को भोजन वित्रित किया जा रहा है और किस प्रकार से क्या है बाश इतला माता बत्मंदर के द्वारा निरंतर 38 दिनों से या 37-400 प्रेकेट रोज साम को अरीजों को बाटे जा रहे हैं चीज़े दिये जा रहे है भोजन चीज़े या आसपास के जितने भी निवासी है या रहा चलते लोग है या जो भी जरुत मंद है या जो सवारी है जो भाहर से प्रमन कर रही है मजजोर वर्गुआ या जो गुमरा है वो सभी बोजन ट्राफ्ट कर रहे हैं 30 दिनों से लगाता है किस परकार से आपके मंन में ख्याल आया कि जरूर मन्नों को भुजन करायायो और किससे परकार से क्या रहा यह पिछले साल हमDas करते आ रहे है। मता ही कहां पर बोजन बित्रन किया जा रहा है और किस पिकार से किया जा रहा है और करीब कितने दिन हो चुक है जो पुखला मता मंदिर के फास है जरूद मन लोह को चारी किया था नार से लायन सेवा के साथ में ये कार रहा है उसके बाद बाद इस दिन हो निरंतर हम लोह को निशल को बोजन आसर रहा है Voice of Rights के उज्जान से विरेंदर शर्मा की रिपोर्ट